तो जी आज की जो रेसिपी हैं वो बहुत ही एजी होने वाली है क्योंकि इसके अंदर सीफ हमें दही और आलो की जरुथ है और बस कुछ मसालों की और यह जटपट से बन के तयार है तो फटा-फट से बनाना स्टार्ट करते हैं तो यहां पर जो है मैंने 1.500 ग्राम दही लिया है यह जादा खटा नहीं है उसके बाद मैंने इसमें एड़ किया 1.5 टी स्पून हल्दी पाउडर 1.5 टी स्पून लाल मिर्च पाउडर यहां पर मैंने उसके बाद एड़ किया 2 टी स्पून धन्या पाउडर उसके बाद इसम काली मिर्च पावडर और यह हैं हाफ टी स्पून अमसूर पावडर और हाफ ही टी स्पून इसमें गरम मसाला पावडर भी अड़ कर देंगे अब इसको देरेंगे एक बहुत अच्छा सा मिक्स और उसके बाद इसे रेस्ट करने देंगे जब तक हम बागी की प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर जो मैंने आलू है वो काफी छोटे साइस के लिए हैं आप चाहें तो दूसरे आलू का भी इस्तिमाल कर सकते हैं बट मैक्सिमम लोग इनी आलू से दही आलू बनाते हैं और इसमें जो है मैं एजीली छेट कर पा रही हूं उसका रीजन यह है मैंने इसे 15 मिन के लिए बॉयल किया उसके बाद इसमें इस तरह से छेट कर रही हूं यहां पर जो है मैंने एक पैन लिया है उसकी अंदर मैंने थोड़ा सा ओयल डाला है और सारे आदो को इसी पॉइंट पर अच्छे से बहुत अच्छे से का मतलब है कि इसमें इवनली पूरे में अच्छा सा ब्राउन कलर आजाना चाहिए बस हमें इसे उतनी ही देर शैलोर फ्राइ करना है उसके बाद हम इसे प्लेट आउट कर लेंगे और ग्रेवी बनाना शुरू करेंगे तो यहाँ पर जो है मैंने एक कडाय ली है जैसे कि आप देख सकते हैं उसमें जो है मैंने वन सर्विंग स्पून मस्टरड ओयल एड़ किया है आप अपने पसंद का ओयल इस्तिमाल कर सकते हैं ओयल का कच्छा पंदूर होते ही अब इसमें मैं एड़ करूंगी अब इसमें एड़ करेंगे वन टी स्पून कुटा हुआ अद्रक लसंग अब चाहे तो इसमें अद्रक लसंग का पेस्ट भी आड़ कर सकते हैं और अब इसे बहुत अच्छी तरह से भूल लेंगे जब तक कि इसका कच्छा पंदूर नहीं हो जाता आप देख सकते हैं इसने जो अपना हलका सा कलर चेंज करना स्टार्ट कर दिया है अब इसी पॉइंट पर हम दही एड़ कर देंगे जिसमें हमने सारे स्पाइसे एड़ करके रखे थे तो आप देख सकते हैं दही जो हलका सा फूला फूला सा हो गया एक्चुली जो मसाले ह पहले से रख दिया जाये तो मसाले फूल जाते हैं और वो टेस्ट और अच्छा गड़ते हैं और उन्हें भूनने में भी जाधा टाइम वेस्ट करना पड़ता क्योंकि वो जल्दी से भून जाते हैं तो आप देख सकते हैं बस मैंने इसे अच्छे से मिक्स किया उसके बाद मैंने इसे जब तक के लिए भुलने दिया जब तक इसका ऑल जो है सर्फेस पर नहीं आ गया ऑल सर्फेस पर आते ही अब इसमें आलू एड़ कर देंगे जिसको हमने श्रालो फ्राइ करके रखा था आप देख सकते हैं इसके पर जो कलर है कितना अच्छा आया हुआ है और पूरे में इविल नी आया है तो बस अब इस आलू को भी हम सबको इसी में एड़ कर देंगे और अभी से दे देंगे एक अच्छा सा मिक्स अच्छे से मिक्स करने के बाद फिर से हमें वेट करना पड़ेगा चार से पांच मिनिट के लिए ताकि आलू के अंदर तक मसाला जो है चला जाए अगर आप जो है ग्रेवी को हलका सा लूस करना चाहते हैं तो आप इस पॉइंट पर पानी को आड़ कर सकते हैं बट पानी आड़ करने से पहले इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून कसूरी मैथी जैसे कि मैं हमेशा रोस्टिट डालती हूँ क्योंकि जो रोस्टिट कसूरी मैथी होती है उसका जो जायका होता है वो अलग ही आता है तो यहाँ पर जो है मैंने वन टीस्पून लूज नजर आ रही है तो बस हमारी रेसिपी पूरी तरह से बन के तयार है अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज मेरी चैनल इट्स लजीज को सब्सक्राइब कीजिएगा और पास मिले के बैल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी वीडियो की नो